नमस्कार दोस्तों, STUTORS के इस सेशन में हम कक्षा ग्यारहवीं के Kabeer ke Padh में से दूसरे पद को पढ़कर समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम पद को एक बार अच्छी तरह पढ़ लेते हैं। संतो देखत जग बौराना, सांच कहो तो मारन धावे, झूठे जग पतियाना। नेमी देखा धर्मी देखा, प्रात करे असनाना, आतम मारि पखा नहीं पूजे, उनमें कछु नहीं ज्ञाना। बहुतक देखा पीर औलिया, पढ़े कितेब कुराना। के मुरीद तदबीर बतावे, उनमें उहे जो ज्ञाना। आसन मारी ढिम्ब दरी बैठे, मन में बहुत गुमाना। पीपर पाथर पूजन लागे, तीरथ गर्व भुलाना। टोपी पहिरे माला पहिरे, छाप तिलक अनुमाना। साखी सबद ही गावत भूले, आतम खबरी न जाना। हिंदू कहे मोहि राम पियारा, तुर्क कहे रही माना। आपस में दो लरी लरी मुए, मर्म न काहू जाना। घर घर मंतर देत फिरत है, महिमा के अभिमाना। गुरु के सहित सिख सब बूढ़े, अंत काल पछिताना। कहे कबीर सुनो हो संतो, ई सब भरम भुलाना। केतिक कहो कहा नहीं माने, सहजे सहज समाना। अब इसमें जो कठिन शब्द है उसके शब्दार्थ को देख लेते हैं। बौराना, पगला जाना। धावे, दौड़ते हैं। पतियाना यानी कि विश्वास करना। धर्मी, धर्म का पाखंड करने वाले। असनाना, स्नान करना या नहाना। आतम, स्वयं। पखा नहीं, पत्थरों की मूर्तियों को। बहुतक, बहुत से। पीर औलिया, धर्मगुरु या संत या फिर ज्ञानी। कुराना, कुरान शरीफ जो इस्लाम धर्म की धार्मिक पुस्तक है।
मुरीद, शिष्य या अनुगामी। तबदीर, उपाय। आसन मारी, समाधि या ध्यान मुद्रा में बैठना। डिंबधरी, आडंबर करके। गुमाना, अहंकार। पीपर, पीपल का वृक्ष। पाथर, पत्थर। छाप तिलक अनुमाना, मस्तक पर विभिन्न प्रकार के तिलक लगाना। साखी, गवाह। शब्द ही मंत्र। और ये मंत्र जो है वो गुरु शिष्य को दीक्षा के अवसर पर देता है। आत्म खबरी, आत्मज्ञान। रहीमाना, रहम करने वाला, दयालु। महिमा, गुरु का महात्म्य। सिख्य, शिष्य। अब हम इसके भावार्थ को समझने की कोशिश करते हैं। संतो देखत जग बौराना। यहाँ कबीर कहते हैं कि हे संतो, देखो ये जग, यानी कि ये जगत बौरा गया है, पागल हो गया है। सांच कहो तो मारन धावे, झूठे जग पतियाना। क्योंकि जगत के लोग जो है वो सच कहने पर या फिर सच्चाई के पक्ष में रहने पर मारने को दौड़ते हैं और झूठ कहने पर उस पर विश्वास भी करते हैं और झूठ कहने वाले लोगों का साथ भी देते हैं। नेमी देखा, धर्मी देखा, प्रात करे स्नाना। इसके बाद कबीर कहते हैं कि उन्होंने ऐसे बहुत से प्रसिद्ध प्रसिद्ध यानी कि नेमी और उसी प्रकार धर्मी जो लोग धर्म का पालन करते हैं, तो ऐसे लोगों को देखा है जो सुबह सुबह उठकर स्नान करते हैं। आत्म मारी पखा नहीं पूजे, उनमें कछु नहीं ज्ञाना। और देखने वाली बात यह भी है कि इस प्रकार के जो नेमी और धर्मी लोग होते हैं, जो कि सुबह सुबह उठकर स्नान करते हैं, ये लोग जो है अपने अंदर बसने वाली शक्ति या फिर अपने अंतर आत्मा को मारकर बाहर पत्थरों को पूजते हैं। यानी कि अंदर निहित या फिर हमारे अंदर बसने वाली आत्मा या फिर शक्ति को पहचाने बिना बाहर पत्थरों को पूजा करते हैं और ये सही रूप में ज्ञान नहीं है। बहुतक देखा पीर औलिया, पढ़े कितेब खुराना। ऐसे बहुत धर्म गुरु या संतों को भी उन्होंने देखा है जो मोटी मोटी पुस्तकें पढ़ते हैं, किताब पढ़ते हैं और फिर जो है इन धार्मिक पुस्तकों से ज्ञान बटोर कर उससे ज्ञान प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। के मुरीद तदबीर बतावे, उनमें उहे जो ज्ञाना। ऐसे संत या गुरु जो है, इन किताबों के सहारे अपने अनुगामी या शिष्य को उपाय बताने की कोशिश करते हैं। परंतु ध्यान देने की बात यह है कि ये वास्तविक ज्ञान प्रदान नहीं करते। आसन मारी ढिम्ब धरी बैठे, मन में बहुत गुमाना। कबीर कहते हैं कि ऐसे लोग जो है वो समाधि या फिर ध्यान मुद्रा में बैठकर आडंबर करते हैं, परंतु असलियत यही है कि उनका ध्यान भटक रहा है और उनके मन में अहंकार की भावना है। पीपर पाथर पूजन लागे, तीरथ गर्व भुलाना, टोपी पहिरे माला पहिरे छाप तिलक अनुमाना। वृक्ष, पत्थर, तीर्थ यात्रा करके, टोपी माला पहनकर, माथे पर तिलक लगाकर ऐसे लोग दिखावा करते हैं, आडंबर करते हैं। साखी सबद ही गावत भूले, आतम खबरी न जाना। यानी कि ये लोग साखी शब्द वगैरह गाते रहते हैं, परंतु ये आत्मज्ञान से वंचित रह जाते हैं। आत्म तत्व को ज्ञान का जो ज्ञान होता है वो इन्हें नहीं होता। हिंद कहे मोहि राम पियारा, तुर्क कहे रही माना, आपस में दो लरी लरी मुए, मर्म न काहू जाना। हिंदू लोग जो है वो राम के नाम से और तुर्क लोग जो है वो रहमान के नाम से पुकारा करते हैं और दोनों जो है आपस में यूँ ही लड़ते रहते हैं, परंतु दोनों पक्ष के लोग इस सच्चाई को या फिर इस मर्म को नहीं पहचान पाते कि भले ही नाम अलग-अलग हो परंतु परमात्मा तो एक है। घर घर मंत्र देत फिरत है, महिमा के अभिमाना। कुछ लोग यानी कि ये जो संत या गुरु होते हैं, इनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो घर घर जाकर मंत्र देते फिरते हैं और अपनी सीख पर अभिमान करते हैं। गुरु के सहित सिख सब बूढ़े अंतकाल पछताना। तो इस प्रकार के जो गुरु होते हैं उनके जो शिष्य होते हैं वे मूर्ख बनकर रह जाते हैं, क्योंकि ये जो गुरु होते हैं वो बाह्य आडंबरों पर विश्वास करते हैं और कहीं ना कहीं इसी दौरान अपने अंदर के आत्मज्ञान को आत्मज्ञान को वो जानने में आ, सफल नहीं हो पाते। और यही कारण है इस प्रकार के अज्ञानी गुरु से शिक्षा प्राप्त करने वाले उस शिष्य भी वो शिष्य भी अज्ञानी बनकर रह जाता है और ऐसे में जो है वो शिष्य मोह माया में पड़कर आधा अधूरा ज्ञान प्राप्त करता है और जीवन के अंतिम क्षणों में या फिर बाद में जो है पछताने लगता है।
कहे कबीर सुनो हो संतो, ये सब भरम भुलाना, केतिक कहो कहा नहीं माने, सहजे सहज समाना। अंत में कबीर कहते हैं कि हे संतो सुन लो, ये सभी जो उपयुक्त ऊपर बताई गई बातें हैं, ये सभी जो बाह्याडंबर है, ये तो बस भ्रम है। कबीर कहते हैं कि सुनो, ये सभी जो रास्ता है वो सही नहीं है, बल्कि ईश्वर की प्राप्ति तो हमें सरल और सहज रूप में ही किया जा सकता है। यानी कि अगर हम कहें तो वो यहाँ कहते हैं कि उपयुक्त सभी चीजें तो भ्रम है, इन्हें भुला दो, क्योंकि ये जो चीजें हैं वो ईश्वर को इस प्रकार के बाह्याडंबरों से नहीं बल्कि सरल व सहज रूप में ही जाना जा सकता है, पहचाना जा सकता है, न कि दिखावे और ढोंग से। कुल मिलाकर कहे तो यहाँ कबीर ने बाह्याडंबरों पर प्रहार करते हुए ईश्वर को आत्मज्ञान और सहजता व सरलता के साथ प्राप्त करने की बात की है। अब हम एक बार फिर से सभी बातों को ध्यान से देख लेते हैं। तो यहाँ पर कबीर कहते हैं कि जग तो पागल हो गया है, पगला गया है, क्योंकि यहाँ पर जो है सच कहने पर लोग मारने दौड़ते हैं और झूठ बोलने पर विश्वास करके साथ देते हैं। फिर कबीर कहते हैं कि उन्होंने ऐसे बहुत से प्रसिद्ध यानी कि नेमी और धर्मों का पालन करने वाले धर्मी को देखा है, जो कि सुबह सुबह उठकर स्नान करते हैं, पत्थरों की पूजा करते हैं, लेकिन वो आत्मज्ञान या फिर अपने अंदर बसने वाली शक्ति को नहीं पहचानते। वो किताब पढ़ते हैं, उसमें से ज्ञान बटोरने की कोशिश करते हैं और इन्हीं किताबी ज्ञान के माध्यम से अपने शिष्यों को उपाय भी बताते हैं। वो ध्यान में बैठकर, समाधि में बैठकर अहंकार करते हैं, पीपल, पत्थर, टोपी, माला, तिलक आदि लगाकर दिखावा करते हैं, परंतु इसके बावजूद भी वो अपने अंदर की शक्ति को न पहचान कर उसे बाहर ढूंढते रहते हैं। फिर कबीर कहते हैं कि भले ही ईश्वर के नाम भिन्न भिन्न हो, हिंदू के लिए राम, तुर्क के लिए रहीमाना हो, लेकिन सत्य तो यही है कि परमात्मा तो एक है। फिर वो बताते हैं कि ये जो सभी चीजें हैं, जो बाह्याडंबर है, ये सभी एक प्रकार का भ्रम है और हमें इस भ्रम को भुलाकर सहजता व सरलता के साथ ईश्वर को पहचानने पर बल देना होगा। इस प्रकार उपयुक्त सभी बातों के माध्यम से वो बाह्याडंबरों पर प्रहार करते हुए ईश्वर को आत्मज्ञान और सहज व सरलता के साथ प्राप्त करने की बात इस पद में कहते हैं। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कि आप सबको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।